हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Het Vyas सर। आप सभी को सबसे पहले तो वसंत पंचमी की ढेरों शुभकामनाएं। Happy Vasant Panchami to all. तो अगर आप लोगों को नहीं पता है कि हम लोग वसंत पंचमी क्यों सेलिब्रेट करते हैं तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताना आपको मैं बता देता हूँ कि हम लोग वसंत पंचमी क्यों सेलिब्रेट करते हैं।
ये एक हिंदू त्यौहार है जो हम लोग बहुत ही धूमधाम से सेलिब्रेट करते हैं और ये त्यौहार संगीत, कला और ज्ञान की देवी यानी कि सरस्वती माता का त्यौहार है। और ये हम लोग और ये पूरे भारत में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। और यह हम लोग माघ महीने के पाँचवें दिन सेलिब्रेट करते हैं, यानी कि जो हिंदू कैलेंडर है उसके हिसाब से माघ महीने के पाँचवें दिन तक सेलिब्रेट करते हैं। और आज ही के दिन यानी कि 16 फरवरी को हम लोग ये इस साल सेलिब्रेट कर रहे हैं।
और वसंत पंचमी को सर्दियों के अंत और वसंत ऋतु के आगमन का प्रतीक है। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इस दिन के जो छोटे बच्चे हैं उनको हिंदू रीति रिवाज के अनुसार अपने पहला शब्द लिखाना सिखाया जाता है। और इस त्यौहार पर लोग आमतौर पर पीले वस्त्र पहनते हैं, यानी कि पीले कपड़े पहनते हैं। और हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार देवी कला, बुद्धि और ज्ञान की निरंतर प्रवाह का प्रतीक है। वसंत पंचमी को देवी सरस्वती का जन्मदिन के रूप में भी बहुत बड़ा उत्सव मनाया जाता है। वसंत पंचमी का त्यौहार विशेष रूप से शिक्षण संस्थाओं में मनाया जाता है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि मैं अपनी स्पीच का समापन एक सरस्वती माता के एक श्लोक से करना चाहता हूँ। तो मैं अपनी आंखें बंद करता हूँ। या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय सरस्वती माँ। तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये श्लोक में हमें क्या कहा है। तो मैं आपको श्लोक में बता देता हूँ, हमें ये बोला गया है कि हे सरस्वती माता, हम आपसे यही सिर्फ प्रार्थना करते हैं कि हमें आपके ओर से शिक्षण और संगीत का प्रवाह निरंतर मिलता रहे। Thank you everyone, thank you everyone for giving your time to me.